हेलो दोस्तों, नमस्कार। My name is Pramod and you are watching Concept Classes. आज हम class 10th Chhattisgarh board की ग्रामेटिकल पोर्शन के सिलेबस को डील करने वाले हैं। इसमें आप देखिए आपके सिलेबस में क्या-क्या है। तो आपके सिलेबस में अगर मैं आपको इस कंप्लीट इंग्लिश जो ग्रामर है उसके पोर्शन को अगर मैं बताना चाहूँ तो सबसे पहला भाग है कि डिटरमिनर्स है। डिटरमाइनर्स के रूप में आपके आर्टिकल्स हैं, ए एन द है, सम है, एनी है, मच है, मैनी है, few, a few, little, a little, the little के कॉन्सेप्ट हैं। उस सब के वीडियो इस चैनल पर उपलब्ध है, आप चाहें तो वहां देखकर उसके कॉन्सेप्ट को पा सकते हैं। दूसरा है do does did, जिसमें आप do does के नॉर्मल यूज जो टेंस में यूज होते हैं और दूसरा उसका एम्फेटिक यूज है कि कैसे हम किसी वाक्य को बल देने के लिए do does और डिड का प्रयोग करते हैं। ये भी इसके वीडियो ऑलरेडी बन चुके हैं, जो अगर आपने नहीं देखा है तो आप इस चैनल पर उसके वीडियो देख सकते हैं। इसके बाद एक बहुत ही कंफ्यूजिंग पार्ट है, जब मैं class 10th का class 10th की क्लास ले रहा था तो कहीं ना कहीं उसमें पुस्तक में थोड़ा सा एरर था। एरर हालांकि छपा ठीक है, लेकिन कहीं ना कहीं उसको अच्छे से क्लैरिफाई नहीं किया गया है, जिसके कारण यूज टू और वुड में काफ़ी कंफ्यूजन हो जाता है कि कहाँ हमको यूज टू का प्रयोग करना है और कहाँ you would का प्रयोग करना है। तो उस पार्ट को भी मैंने एक वीडियो के माध्यम से आपको उपलब्ध करा दिया है, जहां आप उस वीडियो को देखकर यूज टू और वुड के कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझ सकते हैं। ठीक है, अब आने वाले वीडियो में आपको कंजक्शन, फाइनाइट और non finite verb, preposition, tense, voice और नरेशन का कॉन्सेप्ट, इसके अलावा जो क्वेश्चन टैग है, वाइल और व्हेन है, एडवर्ब ऑफ टाइम है, और कोई भी और जो भी मिसलेनियस जो अदर पोर्शन जो छूटा होगा उन सारी चीज़ों को हम कवर करेंगे। दोस्तों, 10th एक ऐसा क्लास है जो आपकी पहली बोर्ड परीक्षा होती है और ये आपको काफ़ी आत्मविश्वास से भर देगा अगर आप इसमें अच्छे से परफॉर्म करते हैं तो। ये एक ऐसी क्लास होती है जो आपके भविष्य का निर्धारण करती है, क्योंकि यहाँ से प्राप्त हुए कॉन्फिडेंस के आधार पर ही आप 11th या 12th में सब्जेक्ट का चुनाव करते हैं और उसके बाद उसी के आधार पर आपके कॉलेज में भी जो सब्जेक्ट हैं वो डिसाइड होते हैं। तो इसलिए 10th अगर आपका जो बेसिक है अगर वो अच्छा हुआ तो आपको आगे चलकर किसी भी प्रकार की कोई परेशानी नहीं होगी। इसलिए आप बहुत अच्छे से इस क्लास में पहली बोर्ड परीक्षा में आ, अपना फोकस रखिए, अच्छे से पढ़िए, क्योंकि कहीं ना कहीं एक स्क्रूटनी का होता है, एक छटनी का समय होता है, क्योंकि 10th के बाद क्योंकि पहली बोर्ड परीक्षा होती है, इसमें बहुत सारे विद्यार्थी फेल हो जाते हैं और कई लोग तो पढ़ाई छोड़ भी देते हैं। तो ये एक समय होता है कि इस चुनौती को पार करना, ताकि आप आने वाले एग्जाम के लिए तैयार रह सकें।